हेलो अच्छों कैसो आप लोग आइओ आप लोग बहुत बड़ियां होंगे बड़ियां तरीके से पढ़ रहेंगे सभी वीडियो लेक्षाट सभी इकन्टेंट को आप लोग देख रहेंगे और पूरा मल लगा के आप लोग इस्टडी कर रहेंगे जैसे कि आप लोग को inform है मैंने आपको video lecture में बताया भी था आम लोगों का एक YouTube channel है कुमार हलागी आप लोगों को inform है फिर भी मालों inform नहीं है भूल गए हो फिर भी जहां एक YouTube channel है जिस पर आप इसको YouTube पे खोलिएगा और अभी आप video भी देख रहा हूँ वो इसी channel पर आपको मिल जाएगा इस channel पर class 7th के सभी video lectures अलग से separate folder बना हुआ है class 7th science NCRT ऐसे नाम से folder है उसमें लगबग 8-9 chapters complete हो रहे हैं जो नहीं हो रहे हैं उनको हम complete कर रहे हैं तो स्वेंस आपको कोई भी chapter देखना हो sequence से part by part वहाँ पर explain with explain sequel से दड़ा हुआ है तो आप लोग भी problem हो तो आप लोग हमको comment लिखे हैं हम लोग उसका तरण solve करेंगे और like ज़रू करें video जाज़दा बच्चों को इस channel से जोड़ना है ठीक है और अभी है recently हमने chapter number 8 wind storms and cyclone चालू किया है ठीक है तो आप लोग book लेके आईएगा और hand to hand सामने बैठिये और pencil लेके जब जाके lecture को सुनिए ओके बच्चों previous lecture को जैसे कि आपने सुना होगा उसमें हमने intro part बताया था wind storms के वारे में आज हम air pressure के बारे में भी हलका चर्चा किया था आज हम air excret pressure से related कुछ examples को discuss करेंगे तो आप लोग page number 134 पे आईएगा बच्चों कौन से page पर 134 पे ठीक है page number 134 पर आईए the fact that air excret pressure can be understood by many examples air की pressure को समझने के लिए कई साथ example से मसको समझ सकते हैं first the leaves fall from the tree in strong wind due to the pressure of moving air if the speed of wind is very high it can even uproot the tree similarly the flag flutter in moving air due to the pressure excreted by it कई बार क्या होगा आपने देखा होगा जब तेजी से हवाएं आंदी तुफान जब चलते हैं तो अपने साथ पेड़ पोदों पत्तियां बगेरा धूल मिट्टी का ही सब चीज़े उड़ा करें चलती है क्यों को कि हवा का प्रेसर उन लेप्स पर उन पत्तों पर उन डश पर्टिकल पर लग रहा है second point while while rowing is soil boat sail boat it is always easier to row in the direction of fin it is because the air excret a large pressure sail of the boat पानी में तो नाओ बगरा चलते हैं sail boat से बोलते हैं वो हमेशा हवा जिस और होती है उदर ही जाते हैं क्योंकि उससे उनके उपर भी हवा का प्रेसर लगया आसानी से वो आगे जा पाएंगे हम पतं बगरा भी उड़ाते हैं हवा किदर की चल रही है तो जिदर हवा चल रही होती है उदर की तरभ हम पतं उड़ाते हैं स्था हीम के से येर पैसर के का रहनी तो ऐसा होता है हमारे डेली लाइप में कई साडय हावे फिनुमाई गट नाएं होती है जो एर प्रेसर को कनेक्ट करती है third point you must have noticed that while riding a bicycle if the wind blow opposite to the direction of bicycle it is difficult to drive it is a because moving air from the opposite direction excurs good amount of fraser now cycle etc we have to go on the same way we have to go on the opposite cycle you have to go on the same way you have to go on the same way we have to go on the same way ii this happens because high-speed wind creates an area of low pressure due to this दा थेस्ट रूफ इस सगड़ अप इन फाइनली गैस ब्लॉण अवे दस इंक्रीज ऑफाइन इस स्पीड एस्टेड और डिक्रीज एयर प्रेसर जो च्छते वगर बनाई जाती है वो हमेशा देखना च्छते वगर जो होती है उपर का हिस्सा होता है मकानों का जो सबसे हो जाए समझे यसी लिए वो ट्रेंगल सेफ में थरसा दिया जाता है तिक हो ना जिसे बोलते हैं शिक्स पॉंट द विंग्स ऑफ और डिजाइन इन सच ए वे अट एर अवोब दो मूब्स फास्टर थैन एर ब्लो दैम वन दे एरोपलें रन रन वे इन और तो टेक्व सब्सक्राइब करेंगे तो एरोपलें पड़ेंगे तो एरोपलें पड़ेंगा इसलिए उस प्रेशर को कम करने के लिए विंग्स के डिजाइन इस तरिके से दिया जाता है होल होते हैं जो छेद होता है जो उनका पाइप होता है बहुत बारी के रखा जाता है बहुत पतला रखा जाता है पतला मिस उनके बीच में बहुत कम जगह होती है कम जगह होने कान प्रेसर जादा लगता है तो दूर तक जाता है फ़वारी की तरह है ओके इस प्रे की तरह है और भी कई साथी टॉपिकों को हम cover करेंगे तो बच्चों जब भी आप वीडियो देखते हो वीडियो लेक्षर को like करें subscribe करें चैनल को जाज़ाद मोगाइल में सको subscribe करें और कुछ समझ में नहीं आए तो आप हमसे contact कर सकते हो ठीक है बच्चों? so thank you students thank you for watching this video and attend this session